करते हैं कि साथ पर पचासी पैसे का स्टॉक है हमारे सामने चार पोर्शन से ज्यादा की गिरावट स्टॉक में हुई और भारी भरकम वॉल्म आज के दिमें ट्रेड होता हुँ दिखाए दिया है खबर हमारे सामने अच्छी थी एक बड़ा और सुदावन को मिला था और उसकी वज़े से एक अच्छी रैली स्टॉक में दिखाए दी थी वड़ आप देखिए कि हैंगिंग मैं कैंडल बनाकर के स्टॉक आपका फिसलना स्टार्ट हो गया तो कहां तक गिरावट होगी क्या पार्टिस्टिपेट करना है रुक रहना है æगा कर तो क्या जूर्पे निकाल रहना है निकाल नैल करतंब सब्स्क्राइब कर दो कि उसक नर् movimiento नरिफ्यों को चलिए स्टार्ट आपका करने इस फैसी प्रिफ्क्राइब स्टॉक है ना Department driver's ने ऐक उसके चले स्टॉक deep के साथ trade कर रहा था लगादार एक अच्छी तेजी में था stock हमारा अब यहां पर hanging man candle बना कर गया फिसला है दिमांड है दिमांड बहुत अच्छी यहां पर खरीद हो रहे हैं बहुत अच्छी खरीदारी है यहां पर बाजार अगर support नहीं करते हैं चोड़े स्टॉक किसी तरह से फिशलते हुए दिखाई देते हैं कुछ खबरे हैं हमारे सामने सबसे पहले बात करते हैं जो तेजी आये थी उसके पीछे का कारूं क्या था आप इस पॉइंट से देखें यहां से बहुत अच्छा स्टॉक भागा हमारा यहां पर किसी नहीं खरीदारी की होती 4.75 रुपीस का स्टॉक था हमारे सामने और बाय सिगनल यहां पर आया था मैंने आपको यहां पर भी बाय करने के लिए बूला था यहां पर भी निकाला होता आपने तो बहुत अच्छा प्रॉफिट आपने बना लिया होता ओवराल खरीदारी करने का दूसरा मौक सबसे पहले बात करते हैं खबर की कि स्टॉक हमारा भागा क्यों था यह खबर आई थे हमारे सामने शेर्ट अपर से आपनी बैग और फ्रॉम सी एल पी इंडिया तो डेवलेप अफिटीव मेगावाट विंद पावर प्रजेक्ट बनाने के बड़ा ओडर सुलां को मिला थ कहानी बताई है आपको कहानी सिंपल यही कहती है कि अगर यह स्टॉक आप रुपते हैं इस स्टॉक में तो यह आपको प्रिविएस पर लेकर करके जाएगा जो कि काफी हायर था तक भी जाने का पोटेंशल इस्टॉक में है बट क्योंकि कुछ गल्द रिजिजियां से करते हैं यह स्टॉक आपको निराश नहीं करने वाला है और आगे पढ़े तो सिस्टॉन इस खबर को बहुत अच्छा पताया और कंपनी ने बोला कि यह और काफी फाइद रहने वाला यह नहीं रिखाई यहां पर दूर्सी का पूरी नियूस पढ़ेंगा आपको पता लगाए गए हैं तो वह सारी चीजे हैं और यह खबर बहुत अच्छी थी इस और के बाद कंपनी को काफी कुछ मिला है एक इंटरनेशनल और भी पिछले जिनमें कंपनी को मिला था सुलॉन को जब लिए स्टॉक चार उपए बाद शेतर पैसे चार उपैसे पैसे पैसे त अब यह रुकने का नाम नहीं ले रहा है मैंने पहले आपको कहा था कि अगर आप चार देखकर ट्रेड करते हैं चार देखकर इंवस्टमेंट करते हैं तो आप मोचली प्रॉफिट में रहने वाले हैं आप कुछी जों के बारे में आपको यहां पर डिसकरना चाहूंगा अब देखें कि एक पॉइंट हमारा यह वाला था जब इस तरह के निट्रल जोन में गया और जब भी इस तरह के निट्रालिटी आती तो लोगों को लगता है यहां पर स्टॉक को निकाल देना चाहिए इनकी स्टॉक आपका अभी गिराउट में आ सकता या फिर इस जोन मे उनका रिकावर हुआ अच्छे ममंटम में स्टॉक आपका है और इसमें कोई दूराएं नहीं कि अगर आप यहां पर भी बाइंग करते हैं तो आपको प्रॉफिट होगा साथ रुपए पचीस पैसे साथ रुपए तीस पैसे का सपोर्ट है आपके सामने बाई ऑन डिप्स लगा पर भी खरीदारी की जा सकती है आट रुपए पंचलमे पैसे आट नो रुपए कि आपके सामने एक अच्छा रेजिस्टर्स मिल रहा है स्टॉक आपको वहां तक जाने की पोटेंशल रखता है स्टॉक आपको वहां तक लेकर के जाएगा इसी ट्रजेक्ट्री में रहने वाला है बहुत ज़्यद्ध गिरावट के संभावने स्टॉक में इस समय पर नहीं है क्योंकि डिमांड बहुत अच्छी है इस टॉक में और अगर बाजार आपको सपोर्ट करता है बाजार स्टॉक को सपोर्ट करता है स्टॉट्रान मुझे रखता है कि इस महीने के एंड तक 9 रुपय का हाई लगा देगा क्योंकि बाजार मीना एक मोमिंटम बना हुआ है अभी एक सेंटिमेंट जो है वो सुद्रे हैं सुद्रान को लेकर और उसी का फाइदा आपको में सकता है यहां पर अगर आप खरीदारी करनी है तो खरीदारी कितनी करनी है कब करनी है यहां पर अच्छा है तो आपको फूर नुपसान हो सकता है जिस लेवल पर अभी है यहां पर तो आपको पांच मुश पैसे की बीच में भी थोरसा मारमारी करनी पड़ी कि यहां पर अच्छा है डिमांड अच्छी है यहां पर आपको धोगा नहीं देने वाला है गिरावाट होई थी क्योंकि सेभी को लगा था यार इतनी गल्दी कैसे भाग रहा है वहां पर उन्होंना अर्टर बिठा दिया तो लोगों को लगा कि सेभ जो दुबारा गिरावाट में आएगा और लोगों ने पैनिक सद दिमांड देखने को मिलेगी 49% 10 जून को थी और अभी आप देखी 51% दिमांड कहीं ने कहीं बढ़ी है कम नहीं हुए है और जब बढ़ती ही देमांड तो यहां पर शॉरली एक बड़ा अच्छा रीजन रहता है कि स्टॉक आपको भागेगा दिमांड अच्छी है बाइं प्राइब करने वाला है हमारा बने रहे हैं यहीं है कि स्टाउक मार्के यो कुछ दिनों के लिए नूट्रल जोन में रखा जाये ताकि थोड़ा से जो नए इंफेस्टर्स होते हैं जिनको लगता है कि पैसा लगाओ और पैसा कमाओ और लोग को थोड़ा सीखने का मौका म से रहती है दूसरा कारण यह भी एकी सोचो एकनामिक प्लिटिकल हो गई सोचो एकनामिक सिच्वेशन हो गई उसको थोड़ा सा कंट्रोल करना है उसको थोड़ा सा चेंज होने मी समय लगेगा अभी आप बाहर निकल के देखेंगे तो बिहेविरल चेंजिस आए हैं बहुत ज़्यादा ऐसे में मार्किट को भी वह चेंजिस करने पड़ेंगे मार्किट को भी उसी तरह से प्ले आफ करना पड़ेगा थोड़ी दिनों तक अगर मार्किट न्यूट्रल भी रहता है उसका बैनिफिट आपको मिलेगा बाई करके चलिए स्टॉक को खरिदारी कीजिए अगर आफ न खरिदारी कर रखिय तो है बाई करने बाग्र धा करमार Stell het पर बंद्धवा था पर करने कि कुछ आइशान के पाद करता बाग्त है डेखितक कि कि मारा बाजार 0.59% डाउन गया है तो overall the situation है वो थोड़ीशी out of control तो नहीं कहूंगा मैं यहां और बट हाँ फोड़ा सा रिस्की जरूर है तो बने रहें यह वाजार में नई खरीदारी करने से पहले सुचे कितना पैसा लगाना है इस बारे में जरूर डिसाइड करें मेरा मारना है पास परसन इसकी इंवस्मेंट 10% सेफस्ट तो थो थो आप वराइटी में लगाएंगे पैसा तो जा आ牛 हम झानी डानी सेफस्ट खरसने कितना पैस 시ози ञवस्में लगान में हमार Сबस्थ पो बहा भी करने अ झाल